आज का इस वीडियो में सवाल है, वैदिक काल की सभा व समिति के बारे में आप क्या जानते हैं? वैदिक काल में प्रशासन की दो महत्वपूर्ण संस्था थी, सभा और समिति। वैदिक काल में सभा और समिति इतने महत्वपूर्ण थे कि राजा भी इसमें शामिल होने का मौका खोजते थे। वैसे वैदिक काल में राजा सर्वोच्च अधिकारी और शक्ति संपन्न होता था, लेकिन वह निरंकुश व स्वेच्छाचारी नहीं हो सकता था, क्योंकि उस पर दो संस्था सभा और समिति का नियंत्रण रहता था। ये दोनों संस्था सभा और समिति जनतांत्रिक संस्था थी। सभा संपूर्ण जनता की प्रतिनिधियों की संस्था था तथा समिति उच्च कुल के व्यक्तियों की संस्था थी। लेकिन उत्तर वैदिक काल में राजाओं की शक्ति में वृद्धि हो गया था और सभा तथा समिति की शक्तियां समाप्त हो गई थी।
तो मेरे ख्याल से यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर सच में पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।